Hello everyone, welcome to my channel Easy with Me. So we were doing English Grammar in Use by Raymond Murphy. We are completed till unit number 17. वहाँ करने के लिए आज का यूनिट है यूनिट 18 यानी कि यूज्ड टू। यूज्ड टू का यूज़ हम तब करते हैं कि कोई चीज़ जो पास्ट में होती थी और वो नहीं होती है। जैसे निकोला जो है वो पहले बहुत ज़्यादा ट्रैवल करती थी पर अब नहीं करती है, ठीक है। She used to travel a lot, इसका मतलब वो करती थी, बट नो लॉन्गर ट्रैवल नाउ, अब वो ट्रैवल नहीं करती है, ठीक है। ये डिफरेंस पास्ट है, ये यूज्ड टू है ना, ये पास्ट का है कि जो पास्ट में करते थे और नाउ में क्या है वो अभी नहीं करती है, तो ये बेसिक डिफरेंस है, राइट। तो बस ये जो है, बाकी ये एक्सप्लेनेशन इसकी मैंने आपको पहले प्रोवाइड कर दिया है, उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और फिर Playlist भी मैंने क्रिएट कर रखी है, राइट। तो आज हम करेंगे इसकी जो अनसॉल्व एक्सरसाइजेस है उसे करते हैं without any delay. Let's start. Complete sentences with use, used to plus a suitable verb. आपने यूज लिखना है या यूज्ड टू लिखना है, अ सूटेबल वर्ब के साथ कंप्लीट करना है। तो कैसे करते हैं? Nicola does not travel much now. अभी वो ट्रैवल नहीं करती है, मतलब पहले करती थी तभी तो कि अभी करती है। She used to travel a lot but she prefers to stay at home these day. आजकल वो घर रहना पसंद करती है, तो यूज्ड टू आ गया। Sophie dash a motor bike but last year she sold it and bought a car. पहले उसके पास मोटर बाइक थी पर पिछले साल उसने उसे बेच दिया और क्या किया, उसने कार खरीद ली। So Sophie used to have a motor bike, used to have a motorbike. Next, we moved to Spain a few years ago. कुछ साल पहले हम स्पेन चले गए। We dash in Paris. Spain के चले गए तो हम क्या लिखे, पहले क्या थे, कहाँ रहते थे आप? We used to कहाँ, लिव इन पेरिस। पहले हम पेरिस में रहते थे लेकिन बाद में स्पेन मूव हो गए। I rarely eat ice creams now. अभी मैं बहुत कम आइसक्रीम खाता हूँ, but I dash it when I was a child. तो क्या लिखेंगे, I used to eat it, used to eat it when I was a child. Next, uh, Jackie dash my best friend but we are not good friends anymore. पहले वो हम अच्छे दोस्त थे, अब हम अच्छे दोस्त नहीं हैं। So Jackie used to be my best friend, ठीक है, used to be my best friend. It only takes me about 40 minutes to go to work now that the new road is open. जब से न्यू रोड ओपन हुआ अभी मुझे सिर्फ 40 मिनट्स लगते हैं अपने वर्क पे जाने के लिए। It dash more than hour, पहले एक घंटे से भी ज़्यादा लगता था। तो हम क्या लिखेंगे, it used to take, More than an hour. There dash hotel near the airport. पहले तो यहाँ पर होटल था एयरपोर्ट के पास, but it close a long time ago, बहुत टाइम पहले वो बंद हो गया है। देयर यूज्ड टू बी, ठीक है, a hotel near the airport. When you lived in New York, जब आप न्यूयॉर्क में रहते थे, dash to the theatre very often, क्या आप थिएटर में जाते थे? तो हम क्या लिखेंगे? Did you use to go, क्योंकि क्वेश्चन है तो डिड के साथ लिखेंगे। अगर डिड है तो यूज्ड नहीं आएगा, यूज है। डिड के साथ हमेशा यूज आएगा, यूज्ड नहीं आएगा। ये मैंने पहले ही आपको बात बताई हुई है, ठीक है, इसकी एक्सप्लेनेशन में। Did you use to go to the theatre very often, right. अगला, compare when what Karen said five years ago and what she said today. पाँच सालों बाद पहले वो क्या बातें करती थी और आज क्या बातें करती है। ये देखो, ये कैरन है, ये फाइव ईयर अगो की बातें हैं, ये आज वो क्या बातें करती है। आई ट्रेवल अ लॉट, ठीक है। I have got lots of friend, I am very lazy, I don't like cheese. अब क्या कहती है? I eat lot of cheese now, I work very hard these days, I don't know many people these days, I work in a book shop now. तो ये इस साइड के भी ऐसे, I am a hotel receptionist, my dog died two years ago, बस ऐसे करके है। आपने क्या कहना है? Now write sentences about how Karen has changed. We use used to, did not use to, never use to in the first part of your sentences. First part में आपने did not या डज नॉट के साथ कुछ भी आपने लगा के इसको कंप्लीट करना है, यानी कि जब आप करेंगे तो अब आपको अच्छे से पता चलेगा। फर्स्ट देखो एग्जाम्पल है, she use to travel a lot, पहले वो बहुत ज़्यादा ट्रैवल करती थी, but she does not go away much these days, आजकल वो बहुत ज़्यादा ट्रैवल नहीं करती है। तो शी डज नॉट के साथ हमने लिख दिया ना, नेगेटिव वाला आ गया, पहले करती थी और अब नहीं करती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने used to, did not use to, never use to के साथ लिखना है। She dash but dash she, अब बस जो पहले ऐसे थी अब ऐसे है, पहले ऐसे थी अब ऐसे है, बस ऐसे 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 आपने कर देना है, ठीक है। देखो शी, ये फ्रेंड्स वाली बात होगी ना, और यहाँ पर फ्रेंड्स वाली बात क्या है, मैनी पीपल दीज डेज, ये इसके साथ कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है फैक्ट। तो हम क्या लिखेंगे, she used to have a lot of friends, she used to have a lots of friends, बट अब क्या है, ठीक है ना, but she does not know many people these days, ऐसे लिख देंगे ना। शी, हम क्या लिख देंगे, does not know many people these days. I hope आपको ये क्लियर है। ओह, ये ऐसे रहा, यहाँ रखती हूँ इसे मैं, या नाउ इट्स फाइन। अब नेक्स्ट देखो थर्ड वाला, कोई भी सिचुएशन, अभी अभी ये ले लो आप, लेज़ी वाली बात ले लो। अच्छा, वो पहले क्या थी, लेज़ी थी, ठीक है, तो अब क्या करती है, हार्ड वर्क करती है, ये इसके साथ कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, तो अब क्या लिखेंगे, she used to be very lazy, she used to be very lazy but she works very hard these days, ठीक है, अभी समझ आ रहा है ना आपको, she works very hard these days, right. Fourth one, अच्छा फोर्थ में क्या है, फोर्थ में देखो, अ, चीज़ वाली, I do not like cheese, तो यहाँ पर I eat lots of cheese now, ठीक है ना। अब बोल रही है कि मैं बड़ी चीज़ खाती हूँ, पहले उसे चीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, तो आप क्या लिखेंगे, she did not use to like cheese, ठीक है ना, अभी पसंद नहीं थी तो डिड और डिड के साथ ही लिखेंगे। शी क्या लिख देंगे, डिड नॉट, डिड नॉट है तो यूज टू लाइक चीज़, पहले पसंद नहीं थी, but she eats lots of cheese now, ठीक है ना, she eats lots of cheese now. समझ आ रहा है ना आपको। अच्छा अगला देखो, चीज़ वाला हो गया, उसके बाद क्या है, ये रिसेप्शनिस्ट वाली बात करते हैं। I am a hotel receptionist, पहले होटल रिसेप्शनिस्ट थी, अब क्या करती है, बुक शॉप में काम करती है, ठीक है ना, simple. I used to be a hotel receptionist, ठीक है, हम लिख देंगे she used to be a hotel receptionist. ये जगह यहाँ पर कम है, आप थोड़ा सा मैनेज कर लो, ठीक है। बट अब क्या करती है वो, she works in a book shop now, ठीक है, she works in a book shop now, in a राइट। नेक्स्ट देखो, आई प्ले द पियानो, क्या करती है वो? पियानो प्ले करती है। और यहाँ पर क्या करना है? I have not played the piano for years, ये इसके साथ कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है। तो हम क्या लिखेंगे? She used to play the piano, she used to play the piano, but अब क्या करती है? She has not played the piano for years. ठीक है, she has not played the piano. देखो कितना इंटरेस्टिंग है, आपकी क्रिएटिविटी कितनी एनहांस हो रही है कि आपको सेंटेंस का स्ट्रक्चर बनाना आ रहा है कि किसी भी तरीके से आप इसको मोल्ड करके लिख सकते हो कि पहले क्या थी और अब क्या है। ठीक है, पहले क्या करती थी और अब क्या करती है। इस तरीके के सेंटेंस से बड़ी हेल्पफुल है, आपकी इंग्लिश को एक, अ, नेक्स्ट लेवल पे ले जाएँगे ये। ठीक है, सिंपल है लेकिन काम के बड़े हैं। सेवन्थ देखो, अच्छा ये हो गया। अगला newspaper, I never read newspaper. वो क्या बोल रही है कि मैं न्यूज़पेपर नहीं पढ़ती, और यहाँ पर I read a newspaper every day now, इसके साथ कॉन्ट्राडिक्ट हो गया। तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पर, हम क्या लिख देंगे? She never used to read the newspaper, या फिर हम लिखते हैं she did not use to read the newspaper, कोई भी, she did not use to read, use to read newspaper, but अब क्या करती है, but she reads a newspaper every day now. ठीक है ना, she reads a newspaper every day now, अब वो हर दिन न्यूज़पेपर पढ़ती है। अगला, I do not drink tea, I do not drink tea, कि मैं टी पसंद नहीं करती। तो यहाँ पर इसका क्या है, अम, या tea is great, I like it now, हो गया ना ये। I do not drink tea, tea अच्छी है, मैं उसे पसंद अभी रोज़ पीती हूँ, तो ये फ़र्क आ गया। She did not use to drink tea, यहाँ पर लिख देंगे she did not use to drink tea, but अब क्या कहते हैं, शी लाइक्स इट नाउ। ठीक है, she ये आपको रीडेबल है ना, समझ आ रही है अच्छे से? नेक्स्ट, अच्छा टी वाला भी हो गया, ये डॉग वाला। I have got a dog, यहाँ पर my dog died 2 years ago, ठीक है। She used to have a got dog, she used to, to have a dog, but अब क्या करा है उसने, but it died 2 years ago, but it died, 2 साल पहले वो मर गया है। Next, I go to a lots of parties, और यहाँ पर I have not been to a party for ages, यहाँ पर जाती थी और यहाँ पर पार्टी पे ही नहीं जाती हम लोग, कितना चेंज आ गया उसमें। देखो शी क्या लिखेंगे, she used to go to a lots of parties, ठीक है ना, she used to go to a lot of, lot of क्या है, पार्टीज, बट क्या है, but she has not been to a party for ages, ठीक है ना, ये वाला she has not been to a party for ages, ठीक है, ये भी हो गया। नेक्स्ट देखो 18.3, write sentences about yourself like the example. Begin I used to, ठीक है, आई यूज्ड टू से स्टार्ट करना है आपने सेंटेंस। जैसे I used to live in a small village but now I live in London. पहले मैं एक छोटे से विलेज में रहता था और अब कहाँ, लंदन में। बस इसी तरीके से अपने आइडियाज़ को यूज़ करो, अपनी क्रिएटिविटी को यूज़ करो और ये सेंटेंस बना दो, ठीक है, कोई भी आप कर सकते हो यहाँ पर। जैसे I used to play tennis a lot but I do not play any more, अब मैं नहीं खेलता, पहले खेलता था। इसी तरीके से लिख दो आई यूज्ड डैश बट मैं पहले ऐसा था और अब ऐसा हूँ। कोई भी लिख दो, अ, जैसे आप लिख दो I used to watch T V a lot but I don't watch it much now, ठीक है ना। लिख दो आई यूज्ड टू, यूज तो लिखा है, to watch TV a lot but I don't watch it now, but I don't watch it much now. Next, I used to be a vegetarian but now I eat some meat sometime. कोई भी लिख दो ना, ठीक है। I used to read newspaper, I used to read newspaper every day but I don't read it now. ठीक है ना? ऐसे करके कोई बना दो। आई यूज्ड क्या लिखो? कोई कोई भी आप किसी भी तरीके से बना दो। I used to drink tea very often but I don't like it now. ठीक है? कोई भी बना सकते हैं, ये मैंने बनाए हैं, आप, आप अपना बनाओ, खुद से बनाओ, ठीक है? Next now begin with I did not use to. अच्छा, अभी अपने वो लिखने हैं जो आप पहले नहीं करते थे और अब वो आप काम करते थे, करते हो, ठीक है? जैसे लिखते हो I did not use to read a lot but I do now. पहले तो नहीं करता था और अब मैं पढ़ाई करता हूँ, ठीक है? और लिख दो I did not dash but I do now. को, कोई भी लिख सकते हो ना, ठीक है? आ, जैसे आप लिख दो I did not use to like hot weathers, I did not use to like hot weather but now I love it, but now I love it, है ना? को, कोई भी लिख सकते हो ना आप। अम, अगला लिख दो I did not use to drink milk but I drink it every day now. ठीक है, हो गया। I hope with this we are done with this unit, unit number 18। I hope कि आपको समझ आया होगा, ठीक है? कोई प्रॉब्लम है तो feel free to ask in the comment section. Comment section में पूछ लो, कोई भी डाउट आता है, कोई भी प्रॉब्लम आती है। वैसे तो मैंने आपको ये सारे करवा दिए, ठीक है, अच्छे से समझाने की पूरी कोशिश की है। और फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो ये रूल्स पढ़ो अच्छे से, इसको समझो पहले और फिर करना, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप चलो, सारी यूनिट सीक्वेंशली करो। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक भी कर दिया करो यार, और वीडियो को सब्स-, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay tune, bye bye, happy learning.